हालो फ्रेंड्स वेलकम टो और चैनल परवेज होम प्लान और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ दो कमरों का टीन सेट हाउस प्लान इस घर के अंदर दो बैडरूम, एक कीचन, दो लेटन बाथ, हॉल और बरांदे के साथ डिजाइन किया गया है और फ्रेंड्स हमारे एक सब्सक्राइबर है, उने की रिक्वेश्ट पर इस घर का मोडल तैर किया गया है इस घर की साइज की बात कर ले तो इसकी जो लंबाई है वो 28 फिट है और इसकी जो चोड़ाई है वो 25 फीट है ओके फ्रेंट्स और साथ ही साथ आप मेरे वेबसाइट पर भी वीजिट कर सकते हैं इस चैनल पर जितने मॉडल बनाता हूं सारे मॉडल को वیबसाइट पर डालता हूं और वेबसाइट पर आपको इस प्लानगा टूडी ड्राइंग भी देखने को मिलेगा और सारे डिटेल भी देखने को मिलेगा जैसे कि रूम के साइज, वाच रूम की साइज, कीजिन की साइज, हौल की साइज, वरांदे की साइज यह सारे डिटेल आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा वारे तू डी ट्राइंग का पीडिए भी डाउनलूड कर सकते हैं और विजिपसराइट के लिंग में डिस्क्रिप्षोन में डालदूंगा आप डिस्कस्ट्र में जाके वाहाते विजित कर सकते हैं तो चले फिरेंस वीडियो श्टार्ट करते हैं और यह देख सकते हैं हमारे घर का फ्रेंट एलिवेसन है जो कुछिस परकार से रहेगा सामने आपको छे फीट का बरांदा देखने को मिलेगा और इसके लिए चारो तरप से ओपनिंग है और साइड भीव की बात करें तो कुछिस परकार से विडियो का डिजान देख सकते है और यह आप आगे छट पर रेलिंग देख सकते हैं आईरल रेलिंग दिया गया है और छट को देखे कुछिस परकार से टीन सेट रूफिंग किया गया है चले अब इसमें से छट को रिमूव करते हैं और रूम के साइज के डिटेल को समझते हैं ओके फ्रेंट और यह हमने से अटर के बरहाजे में जाएंगे और य यह मारा प्रन्ड में वरांदा हaney मीसाइज की बात करें तो इसकी जो लम्भाई रहेगी वह छेज की है और इसकी जो चोड़ाई रहेगी यहाँ से अहां तक वह 24 सेज ना पर वह से और खुब पिर आके की और फ्रिंट्स हॉल की साइस की बात करें तो इसकी लंबाई आट फिट रहेगी और इसकी चोड़ाई तेरा फिट चार इंच रहेगी और इसकी वेंटिलेशन के लिए दो दो विंड़ो फ्रेंड में दिया गया है और यहां पर डाइनिंग सेट लगा सकते हैं अब वो चलते कीचन के तरफ और है हमारा कीचन का डोर है इसी डोर सेंटर के कीचन में जाएंगे और कीचन की साइज की बात करें तो इसकी लंबाई आट फिट रहेगी और इसकी चोड़ाई पांच फिट रहेगी और इसकी वेंटिलेसन के लिए दो दो विंडो है एक साइड में और एक व बारा बे बारा का कम्रा है और इसकी दो-डो थो उडो spec आइगाया और इसकी जो चोड आई हो गारे और साइड मेर दिया गया है अaking और इसमें attached washroom दिया गया है जिसका डौर यहाँ पर है देख सकते हैं इसी डौर सेंटर के attached washroom में आएंगे और इसकी size की बात करें तो इसकी लंबाई 3 फिट रहेगी और इसकी चोड़ाई जो है 5 फिट रहेगी और इसकी बेंटरिसन के साइड में एक प्रशनदान दिया गया ओके फ्रेंट्स यहां हमारा ground floor मकमल हो गया I hope आपको समझ आया होगा अगर कोई doubt हो तो comment करके पूछ सकते हैं Okay friends अब चले इसमें टीन से टूफ को add करते हैं और यह हमने add कर लिया हो देख सकते हैं कुछ इस परकार से रहेगा यहां पर टीन से आगे के तरफ ढाल दिया गया है जो कि पानी यहां आगे बरांदे के ऊपर एक slab ढाला गया है जिस पे पानी स्टोर होगा और यहां से pipe के थूफ बाहर निकल जाएगा Okay friends और यह सामने से कुछ इस परकार से railing दिया गया है जो कि काफी प्यारा है friends और आप चाहें तो इस slab को और चोटा करके टीन से टूफ को और आगे तक ला सकते हैं और छट पे मैंने तीन फीट का railing देया है जो कि देख सकते हैं तीनों तरफ से railing है और सामने से कुछ इस परकार से आईरन रट का डिजाइन दिया गया है जो कि देखने में काफी खुफसूरत लग रहा है friends और यह railing की वैसे टीन से छुप जा रहा है जो कि पता ही नहीं चला है यह टीन से ठाउस प्लान है अगर आप घर बनवाना चाते हैं तो इस प्लान को कॉपी करके घर बनवा सकते हैं friends और अगर आपके plot का साइज difference है तो आप plot का साइज comment वे mention कर दीजे मुझे जैसे टाइम मिलेगा मैं इस पर वीडियो बनाकर अप्लोड कर दूँगा ओके friends एंड तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कल फिर मिलते हैं नेक्ट वीडियो साथ तब तक के लिए बाए